नमस्कार मैं इंदू रावत और आप देख रहे हैं सहारा समय का डिजिटल प्लाटफॉम वकील एपी सिंग ने पाकिसान से नेपाल के रास्ते बिना वीजा के भारत में अपने प्रेमी सचिन मीना के साथ रहने पोची सीमा हैदर से राखी बंदवाई है इस मौके पर एपी सिंग ने कहा कि बहन सीमा के सारे दुख मेरे और मेरे सारी खुशियां सीमा को समर्पित हैं उन्होंने कहा कि देश के परंपरा, रिती रिवाज, संस्कृती और जीवन पदिती के भीतर अगर बहन को आर्थिक, शारिरिक, मानसिक या कानूनी जरूरत पड़ेगी तो मैं हमेशा उसके साथ रहूँगा उन्होंने कहा कि बहन का घर भरा रहे, बच्चों में खुशाली हो, यही कामना है वहीं सीमा ने पाकिस्तान के नागरेकों से भाँ भी राखी मनाने की अपील की है इस मौके पर सीमा हैदर ने कहा कि जिंदगी में पहली बार रक्षा बंधन का तियोहार मनाया है इस बात से भी खुशी जादा है कि मैंने राखी भेजी थी लेकिन वो घर आ गए मुझे विश्वास है कि कानून मदद करेगा सीमा ने बताया कि उसने पीम नरेंद्र मोधी, केंद्री ग्रहमंत्य अमिश्चा और यूबी के सीम योगी आदित्यनात को भी राखी बेजी है इस मौके पर सीमा ने फिल्म और बिग बॉस पर एंट्री को लेकर भी बात की सीमा ने कहा कि बिग बॉस से ओफर नहीं आया है, बाकी बातें वकील बताएंगे सीमा से राखी बंधुआने के बाद वकील एपी सिंग ने भारतीय नागरिक्ता के बारे में कहा कि उस पर बाद में सीमा से विचार करेंगे आज बहन को आश्रवात देने पहुचा हूँ, एपी सिंग ने कहा कि कानूने तयारी भी की जा रही है, जल्दी ही उसको भी साजा किया जाएगा एपी सिंग ने कहा कि सब कुछ समर्पित रहे, ये कच्चा धागा, याद दिलाता है कि बहन के सारे दुख मेरे हैं उन्होंने असमाजिक तत्वों को मैसेज देते हुए कहा कि वो भी रक्षाबंधन के तयोहार से सोचे फिल्हाल आपको एक खबर कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही देश दुनिया से जड़ी तमाम न्यूस अपडेट्स के लिए आप जड़े रहें सहारा समय के डिजिटल प्लाटफॉर्म के साथ धन्यवाद